वेलकम टू स्पोर्ट्स अरीना आर्सीवी ने इनको रिलीज कर दिया इस साल लेकिन जब इनकी बोली लगना सुरू हुई तो इनका बेस प्राइस जो था वो 75 लाग था लेकिन राजस्थान रोयल्स ने इने 16.25 करोड में खरीद लिया वहीं दूसरा नाम आता है काईल जैमिंसन का जिने आर्सीवी ने खरीदा है 15 करोड रोपय में जो कि न्यूजिलेंड की तेज गेंदवाज हैं और बैटिंग भी कर लेते हैं तो इस बार जैमिंसन को आर्सीवी ने सबसे ज़्यादा पैसा खर्च करके अपने नाम कर लिया ह जो कि दूसरे सबसे महाँगी खिलाडी रहे हैं वहीं दीसरे खिलाडी की बात करें तो वो हैं ग्लैन मैक्स बेल जो की तीसरे नमबर पर सबसे ज़्यादा पैसा अर्न करके जा रहे हैं आर्सीवी ने इने 14.25 करोड रुपए में खरीदा है हम आपको बता दें कई टीमों ने इने खरीदने की कोशिस भी की थी लेकिन अंत में आर्सीवी ने इने अपनी थरफ कर लिया अब बात कर लेते हैं नमबर चार की तो चौते नमबर पर जो सबसे महाँगी खिलाडी है जै रिचर्ड सन इनको पंजाब किंग्स ने 14 करोड रुपए में खरीदा है रिचर्ड सन ऑस्टिलिया के तेज गैंदबाज हैं जो की काफी यंग हैं और बहतरीन गैंदबाज हैं इनको भी कई टीमों ने खरीदने की कोशिस भी की थी मुंबई इंडियन ने भी इनके ल राउंडर खिलाडी हैं तमिल नाडू के और उन्हें यहां पर ले लिया गया है CSK के दौरा CSK ने उन्हें 9.25 करोड रुपए में खरीदा इनको खरीदने के लिए भी कईटी में आई थी लेकिन अंत में CSK ने उन्हें अपने साथ कर लिया इस बार आपको कृष्णपाद होनी की केप्टन सी में IPL खेलते नजर आएंगे तो दोस्तों आप कमेंट करके हमें बता सकते हैं कि यह जो बेस प्राइस है खिलाडियों की यह बिलकुल ठीक है आपके अनुशार या नहीं क्या इनकी इतनी ही प्राइस होनी चाहिए थी आप हमें कमेंट करके बता सकते है हम आपके कमेंट का इंतिजार करेंगे फिलाल के लिए इतना ही for more videos stay connected